तो दोस्तो कैसे हुआ आप मेरा नामे सद्दामुसेन और आप देखरे हैं वाइफाइ स्टुडी 3.0 जो दोस्तो आज कि इस वीडियो में टॉप 15 कोस्टन लिया है आयोध्या विवाधित जो जमीन थी मंदिर या मस्जित का जो भी फैसला आने वाला था आज वो फैसला आ चुका है तो उससे रिलेटेड आज मैंने टॉप 15 कोस्टन लिया है जो कि आपके एक्जाम के पॉइंट आविव से बहुत ज्यादा इंपोरेंट होने वाले हैं तो दोस्तों इस वीडियो को सुरू से लेकर लास तक देखते रहिएगा तोस्तों मैं हमेशा इस चनल पर ज को सबसे पहला को संहें जो बीजुएं ने कताा इसका क्रभां सब सैंस बैस कर देना पाला सबसें पहला कोउस्ट ने ऐध्या मामले में अपनी सुनेवाइग का पूरी कर ली थी तो याद रखना है को सुप्रीम कोट कोट ने आयोध्या जो विवादी जमीन थी उसकी जो सुनवाई चल ले थी कब पूरी कर लिया था तो याद रखना है आपको कब पूरी कर लिया था 16 अक्टूबर 2019 को आपसा नमसी यहां पर करेक्ट इंथर हो जाएगा कब पूरी कर लिया आपसे पूछा एक वसन में तो 16 अक्टूबर 2019 को सुप्रीम कोट ने आयोध्या विवादी जो जमीन चल रही थी उसकी सुनवाई 16 अक्टूबर 2019 को पूरी कर लिया थी तो यह याद रखना है आपको अगला कुस्सन ने दूसरा नंबर अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोट ने अपना अंतिम फैशला कब सुनाया तो most important question ने सबको मालू है यानि कि आज ही सुनाया और अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोट ने अपना अंतिम फैशला कब सुनाया तो याद रखना है आपको 9 नमंबर 2019 को अपसन नमंबर A यहाँ पर करेक्टिन सरू जाएगा तो यह याद रखना है आपको और आयोध्या यह भी कुस्टन आपसे पूछा जाएगा तो इस अंतीम फैसले सुनाने के वक्त गर्मेंट के चीफ चस्टिश आप इंडिया कौन थे तो यह मैं आपको अगले कुस्टन में बताऊंगा अभी आ रहे हैं सभी कुस्टन आगी तो बहुत ही और एस ए बोबड़े असोक भूसर और अब्दुन नजीर तो यह चारो जो जज है आयोध्या मामले फैसला देने के समय चारो जजों ने अगवाई किया है चारो जमों के सम्मर्ति से यह फैसला लिया गया है तो इसको संगा राइट इंसर हो जाएगा इन में से सभी तो य मैं याद रखना है आपको अगर आपसे पूछा जाए कि चीप जस्टिस आफ इंडिया कौन थे या फिर कौन है अभी फिलहाल में बाद में अगर आप वीडियो देख रहे होगे तो हो सकता है उसक्त वो रिटायर हो चुके होंगे तो तो चीप जस्टिस आफ इंडिया तो यह याद रखना है आपको नेक्स कोशन ए डिया विवादित का फैसला कितने जजों की सरु समती से मिली तो अभी मैने आपको बताया पांच जजों के सरु समती याद रखना है आपको आयोध्या विवादित फैसला कितने जजो के सरों संमति से मिली पांच ज़व जो के याद रखने है आपको सब्सक्राइच आईणाब करेक्टन्स को चलते हैं सब्सक्राहिए नेंट tuyel to तो आयोध्य मामले का फाइनल फैसला किसके पक्ष में मिला तो यह याद रखना है आपको अफसन दिया हुआ है सुन्नी वक्षबोड और राम जन्म भूमी न्यास निर्मोही अखाडा इनमें से कोई नहीं तो यह याद रखना है आपको इसको संकर राइटन थरोजे का राम विवादित जमीन का मैं बताऊंगा आपको कितने एकड़ का है वो और पांच एकड़ का जमीन अभी मुख्लिम पक्ष को यानि की सुन्नी वक्षबोड को मिला है आयोध्य में ही मस्जिद बनाने के लिए तो यह याद रखना है आपको और इसको संकर राइट इंतर हो जल्ट किसके पच्च में मिला रानम जनवर न्यास ऍथे मुख्लिम के लिए जमीन अभी मैंने आपको बताया पांच एकड़ की जमीन लिए तो अयोध्या किस नदी के किना жизsey उन्या है इस्हाइन वाज्ग सरीयूं सरीयू नदी के किना है आपके एक्जाम के पॉइंट अभी से याद रखना है आपको चीप जेस्टिस आफ इंडिया कौन है तो याद रखना आपको रंजन गोगोई आफसे नमबर बी यहां पर करेक्ट इंसर हो जाएगा हाली में रिटायर होने वाले हैं तो यह दोनों पाते याद रखनी है आ जफरियाब जिलानी साहिद रिजवी अब्दूल नजीर और इंडियंसे कोई नहीं तो याद रखना है आपको आयोद्या मामले में मुस्लिम पक्ष के सबसे पहले वकील का नाम था नाम है जो वकील है सबसे पहले जफरियाब जिलानी ओसर नमर यहां पर करेक्ट अंसर हो विवादित जमीनर 2.77 ऑसनमबर b को और मुस्लिम पक्ष्य को जमीन मिला है उसको विवादित तो कि याद रखना है आपको जमीन में आया दर्खना आपको और जो तो वो 2.77 एकल की है तो याद रखना आपको नेक्स कुस्टन आयोद्या की सराजी में स्थित है तो मोश्ट इंपोर्टेंट कुस्टन और बहुत यह असान कुस्टन है खासकर में उत्तर प्रदेश वालों के लिए तो उत्तर प्रदेश में ही इस तित्हें याद रखना याद रखना है आपको कब गिराया गया था 6 दिसंबर 1992 को यानि कि 6 दिसंबर 1992 को यह याद रखना है आपको बाबरी मस्दित का धाचा कब गिराया गया था 6 दिसंबर 1992 को बाबर के कारेकाल में मीर बाकी के द्वारा यह मस्दित बनाया गया था और उसको कब गिराया गया था धाचा कब गिराए गया 6 December 1992 को नेक्स कोशन है बाबरी मस्जिद किसे ने बनवाई जी तो अभी मैंने आपको बताया बाबर के कारेकाल में मीर बाकी ने बनवाया था याद रखना है आपको डिरेक्टली आप लोग बाबर का आप्शन टीक करते हो तो यहां पर बाबर के कारेकाल में मीर बाकी ने बनवाया था बाबरी मस्जिद और उसका नाम रखा था जो मस्जिद का बाबरी मस्जिद याद रखना है आपको तो बाबरी मस्जिद मीर बाकी ने बनवाया था बाबर के कारेकाल में तो यह थे सभी के सभी important question और सबसे last question इसका एंसर आपको हम सुप्रीम कोट ने अयोध्या मामले में अपनी सुनवाई पूरी कर ली थी नेक्स कोशन है अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोट ने अपना अंतिम फैशला कप सुनाया तो आज ही सुनाया है 9 नमबर 2019 को अब हमको नहीं मालूम कि आप कप वीडियो देख रहे हो लेकिन जब मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं तो आज ही 9 नमबर का दिन है 2019 में जो कि आयोध्या विवाद में सुप्रीम कोट ने अपना अंतिम फैशला सुनाया तो यह याद रखना है आपको नेक्स कुशन है यह डेट याद रखना है आपको आयोध्या मामले में फैसला देने के समय जज कौन थे तो याद रखना है आपको पांच जज थे यह जो कि चार जजों को नामी हपी दिया हुआ है डी वाई चंद्रगू एस ए बोबडे असुक भूसर और अबदुल नज जो पाचवी जज है चीप जस्टिस आफ इंडिया उनका नाम है रंजन गोगोई जो की हाली में रिटायर होने वाले हैं तो यह याद रखना है आपको अगला कुशन आयोध्या विवादित का फैसला कितने जजों की सरुसमति से मिली तो पांच जजों की सरुसमति से मिली ये याद रखना है आपको अयोध्या मामले में लगतार कितने दिनों तक सुनुआई चली तो 60 दिनों तक सुनुआई चली है है यह आज्ण को अखाड़ा को सुपरिम कोर्ट में खारेच और सुन्नी वखफ़ बोड को 5 एकड की जमिन आयोध्या में ही मिलेगी मँजिद बनानी के लिए दो याद रखना आपको नेस्ट मामले के फैसले में मस्दित के लिए कीतनी एकटल मैले तो मस्दित के लिए पांच एकडल की जमीन मिले। याद रखना आपको श्ट्रोफन सबसे पहले सब्सक्राइब कर जाएगा सबसे आसान उत्तर प्रदेश बैदेष में याद रखना है आपको नेक्स सहने बाबरी मस्जद का ढताच कब गिराया गया था तो बाबरी मस्जद का ढताच कज ऑऺ गर गया थाथ छै दिसंबर 1990 कोulates सी यह याद रखना है आपको सादपक करेकाल में मीर बाति ने मस्जद का नाम था ौसक कोल्स कि थे दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो जरूर से लाइक करें अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा ओतो सब्सक्राइब कर बगल में जो बेल आइकन करने सान याने घंटे का उसे लिए क्लिक करके नोटिफिकेशन वालान कर लिजिए ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें वह सीधे आप तक पहुचे दोस्तों में हमें सा इस चनल पर जीके जी है जनल आवेरनेस औ अभी तक आपने उन सभी वीडियो नहीं देखा है तो लिंक मैंने पूरी प्लेलिस्ट वीडियो का प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है डिस्कुशन बाक्स में आप वहां से वाच कर सकते हो बहुत इंपोर्टन कोस्टन है आपके किसी भी कंप्रेशन एक्जाम के लिए और